जय गुरु जी जय भोलेनाथ की। आज हम बात करेंगे भगवान कब और कैसे आते हैं अपने भक्तों के सामने और कैसे मिलते हैं संकेत। जैसा कि हम सब जानते हैं, भगवान हर समय हर जगह मौजूद रहते हैं। वे ही इस ब्रह्मांड के कण कण में हैं। भगवान ही इस सृष्टि को बनाने वाले, उत्पन्न करने वाले और पालन करने वाले और संहार करने वाले हैं। लेकिन जब हम परेशानी में होते हैं, तब भगवान कोई इशारा देकर हमें अपनी उपस्थिति के बारे में बताते हैं। जब हम चारों तरफ़ से मायूस हो जाते हैं तो वे ही हमें परेशानी से बाहर निकालते हैं। तो क्या होता है, आप अपने इष्ट की पूजा अर्चना भी करते हैं, मंत्र जाप भी करते हैं, नित्य उनकी सेवा भी करते हैं, दीन दुखियों की मदद भी करते रहते हैं, मतलब आप कुछ ना कुछ पुण्य के कार्य भी करते रहते हैं, मूक प्राणियों, चिड़िया, कबूतर आदि पक्षियों के निमित्त दाना पानी का भी प्रबंध करते हैं, गौ आदि को भी रोटी खाना आदि खिलाते रहते हैं, अपना चरित्र आचरण अच्छा रखते हैं। तो जैसे जैसे हम अपने इष्ट के प्रति समर्पित होते हैं, उनकी पूजा अर्चना करते हैं, तो जब हम अपने भगवान अपने गुरु की शरणागत होते हैं, तो जब हम किसी गलत रास्ते पर जाते हैं, अच्छा चरित्र होने के बावजूद भी जब कभी आप कुछ गलत कार्य करने जा रहे होते हैं या किसी सही निर्णय न लेने पर फंस जाते हैं, तो भगवान इशारा देकर उस काम को ना करने के लिए कहते हैं। वे हमें किसी ना किसी माध्यम से इशारा देते हैं, पर हम अक्सर भगवान के दिए इशारों को समझ नहीं पाते या अपने स्वार्थ पूर्ति हेतु उस इशारे को समझकर भी नकार देते हैं, जिसके फलस्वरूप बाद में हमें अपने जाने अनजाने किए कर्मों की वजह से बहुत कुछ भुगतना पड़ता है। भगवान हमारे जन्मों जन्मों के कर्मों के साक्षी हैं। वे हमारे हर जन्म के न जाने हमने कितने पाप कर्म किए होंगे। वे इतने दयालु हैं कि वे हमें क्षमा करके फिर हर जन्म में मौका देते हैं कि हम अच्छे कर्म करके विषय विकारों पर काबू पाकर जीवन उपरांत उनके धाम में स्थान प्राप्त करें और अपने परमपिता परमात्मा के श्री चरणों में स्थान प्राप्त करें और वे परमात्मा हमें अपने गले से लगा सकें। भगवान इशारा भी उनको देते हैं जो दिल से अच्छे होते हैं, जो नित्य प्रभु की सेवा पूजा पाठ में लगे रहते हैं, मंत्र जाप भी करते हैं, अच्छा चरित्र रखते हैं, तो उनके कुछ पुण्य उदय हो जाते हैं। इसके बावजूद भी जब आप कुछ गलत कार्य कर देते हैं, पहले तो हमारे इष्ट हमारे परमात्मा हमें हमारी अंतरात्मा के जरिए हमें अच्छे बुरे का ज्ञान देते रहते हैं। जब भी कोई काम हम गलत करने जा रहे होते हैं तो हमारी अंतरात्मा में बैठी वो सूक्ष्म शक्ति जरूर हमें आगाह करती है कि ये पाप कर्म ना करो, पर उस वक्त हमारे दिमाग में काम वासना भरी होती है या किसी स्वार्थवश लालचवश उस कार्य को कर देते हैं या विषय विकारों में फंसकर अपनी इंद्रियों की संतुष्टि हेतु मांस मदिरा का सेवन भी कर लेते हैं। इस संसार में बहुत से लोग ऐसे होते हैं जिन्हें उनके जीवन में देवी सहायता मिलती है, किसी को ज्यादा तो किसी को कम। कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनके माध्यम से भगवान अच्छा कार्य करवाते हैं, समाज का कल्याण करवाते हैं, उनके माध्यम से प्राणी जन को सन्मार्ग की ओर अग्रसर करते हैं। तो कैसे जाने कि भगवान मदद कर रहे हैं, दर्शन दे रहे हैं।
तो पहला तो ये कि प्रभु हमें हमारी अंतरात्मा के ज़रिए भी इशारा देते हैं। तो जब हम किसी परेशानी में फंस जाते हैं, चाहे वो हम अपनी गलतियों की वजह से फंसे हों या किसी प्रारब्ध के कारण तो जब हम परमात्मा के चरणों में अपनी विनती करते हैं, उनसे प्रार्थना करते हैं, रोते हैं तो परमात्मा भी हमें उस परेशानी से बाहर आने का रास्ता अपने सूक्ष्म रूप से हमारी अंतरात्मा में स्थित हो, हमें उस परेशानी से बाहर आने का रास्ता भी बताते हैं। या फिर किसी न किसी व्यक्ति के माध्यम से आपकी मदद करने भी आ जाते हैं। कभी आपका बुरा वक्त चल रहा होता है या कोई अनिष्ट होने वाला होता है तो कई बार आपका पुण्य सामने आ जाता है, जिसके चलते अचानक कोई व्यक्ति, चाहे वो आपका संबंधी हो, मित्र हो या आपका कोई गुरु भाई हो, वह अचानक आपको किसी काम को करने से टोक देता है, आपको किसी समस्या परेशानी से आगाह कर देता है कि आप उस काम में ना उलझें, वो कार्य आपके लिए सही नहीं है या आप उस रास्ते पर ना जाएँ। तो ये भी आपके भगवान का इशारा होता है कि भगवान ही उस रूप में आपको आगाह करने आए थे। अगर पूजा करते वक्त आपके द्वार पर कोई आगंतुक या कोई मांगने वाला आ जाए तो आप उसका विनम्र भाव से अभिवादन करें तो ये भी एक शुभ संकेत है कि भगवान ना जाने किस रूप में आ जाते हैं और भक्तों के ना जाने कितने पापों को नष्ट कर देते हैं। तो उस व्यक्ति का कभी अनादर ना करें और सोचिए कि वह भगवान का कोई संदेश लेकर आया होगा और यदि मांगने वाला हो तो कुछ ना कुछ देकर भेजिए, ना जाने भगवान किस रूप में आए हो। अगर कोई बड़ा बूढ़ा हमें कोई बात या कोई आदेश दे तो कोई सलाह दे तो उसे भगवान की आज्ञा मानना चाहिए, क्योंकि भगवान की आज्ञा हमें बड़े बूढ़ों के रूप में मिलती है। देवीय शक्तियाँ भगवान उसकी मदद करते हैं जो दूसरों के दुख को समझता है, जो बुराइयों से दूर रहता है, जो नियमित रूप से अपने इष्ट देव की पूजा अर्चना करता है या जो पुण्य के कार्य में लगा रहता है। यदि आपको सपन में बार बार मंदिर या किसी देव स्थान के सपने आते रहते हैं, सपने में आप आसमान में उड़ते रहते हैं या सपने में आप देवी देवताओं से वार्तालाप करते हैं या आपके दीपक में फूल बन जाता है या अग्नि में भगवान की आकृति बन जाती है तो आप समझ जाइए कि आपके भगवान आप पर प्रसन्न हैं और वे किसी न किसी माध्यम से आपको दर्शन दे रहे हैं। यदि आपको आने वाली घटनाओं का पहले से ही ज्ञान हो जाता है या पूर्वाभास हो जाता है या किसी भी गलत कार्य को करने से पहले ही आपके अंतःकरण से आवाज़ आ जाती हो, पाप कर्म में ना उलझो तो भी समझ जाइए कि भगवान सूक्ष्म रूप से आपके अंतःकरण में विराजमान है, जो इशारा दे रहे हैं। यदि कभी कभी आपको सुगंध का एहसास हो या पूजा पाठ करते वक्त बिना किसी पंखे आदि के आपको सुहानी हवा का झोंका लगे या आपको शरीर में पूजा करते वक्त सिरन सी महसूस हो या दूर दूर तक बिना किसी संगीत के आपको कान में मधुर संगीत सुनाई दे या रात्रि में गहरी नींद में सो रहे हो और आपको लगता है किसी ने आपको आवाज़ दी है और आप अचानक ही उठ जाते हैं, लेकिन फिर आप देखते हैं यहाँ तो कोई नहीं है, लेकिन आवाज़ तो स्पष्ट थी तो आप समझ लें कि भगवान अपनी दिव्य शक्तियों के साथ आपके आसपास हैं, आप उनकी निगरानी में हैं और वे दिव्य शक्तियां आपकी मदद कर रही हैं। यदि ब्रह्म मुहूर्त में आपकी नींद अचानक खुल जाती हो तो आप समझ लें कि दिव्य शक्तियां चाहती हैं कि आप भगवान से जुड़ें। जीवन में अचानक आपको लाभ प्राप्त होने लगे, आपके किसी भी कार्य में रुकावट न आ रही हो और आपकी पत्नी, बेटा, बेटी, आपके परिजन आपकी आज्ञा का पालन कर रहे हो, आपके परिवार में प्रेम हो, तो आप समझ जाइए कि देवी शक्तियां आपके इष्ट आपके साथ हैं और उनकी कृपा आप पर बनी हुई है। ऐसे में आप अपने इष्ट का धन्यवाद करें और पूर्ण श्रद्धा विश्वास के साथ अपने आराध्य की भक्ति, सेवा, मंत्र जाप करते रहें। आप पवित्र मन से अपने इष्ट से जुड़ते हैं, अपना आचरण चरित्र अच्छा रखते हैं, अपने इष्ट की पूजा अर्चना करते हैं, तो भगवान भी विवश हो जाते हैं आपको संकेत देने के लिए, दर्शन देने के लिए। भगवान के दिए इशारों को अगर हम सही समय पर समझ लेते हैं और उसके अनुरूप कार्य करने लगते हैं तो जीवन में उन्नति के मौके अवश्य मिलते रहते हैं। जानकारी पसंद आई हो तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में जय भोलेनाथ का जयकारा लगाइए। जय गुरु जी, जय भोलेनाथ की।